तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं INVINCIBLE ONE. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको 10 CO2 air pistols and air revolvers दिखाऊंगा। दोस्तों, वीडियो लंबी हो जाएगी इसलिए इसको दो पार्ट में अपलोड करूंगा। सेकंड पार्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। दोस्तों, सबसे पहली बात, इनको रखने के लिए इंडिया में किसी तरीके के लाइसेंस की नीड नहीं है। ये 177 कैलिबर के पैलेट्स एंड बीबी फायर करती हैं। इनका मेन पर्पस है target practice, sports, movie shoot, photoshoot, decoration and as a gifting option. Movie shoots में इनको आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, बाय करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कीजिए या फिर डायरेक्टली हमारी वेबसाइट से बाय कर लीजिए। सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, उसे एक बार जरूर चेक कीजिएगा। तो दोस्तों, आज की पहली गन जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये है कोल्ट 1911। दोस्तों, कोल्ट 1911 45 कैलिबर में एक असली गन आती है, उसकी ये हूबहू कॉपी है। दोस्तों, इसमें moving trigger, moving hammer, moving slide है। इसमें 12 ग्राम का CO2 का सिलेंडर डलता है और फिर इससे आप बीबी फायर कर सकते हैं, स्टील बीबीज। इसका वेट एंड साइज बिल्कुल असली गन के जैसा कि जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। बहुत ही रियलिस्टिक इसकी लुक आती है। स्टील बिल्ट है सारी। और ये इसकी आप मैगजीन देखिए, मैगजीन इसकी कुछ इस तरह दिखती है। और इसका जो हैंडल है, इसके अंदर आप, इसका जो ग्रिप है, इसके अंदर आप 12 ग्राम का CO2 का सिलेंडर लोड कर सकते हैं दोस्तों। तो ये अपनी पहली गन थी। दूसरी गन भी दोस्तों 1911 ही है एक तरह से। 1911 और बेरेटा दो ऐसी गन्स है जो आइकॉनिक गन्स है, मूवीज़ में यूज़ होती हैं, इसलिए बहुत सारी कंपनीज इनके डिफरेंट वेरिएशंस बनाती हैं। जो, जो दूसरी अपनी गन है ये है क्रॉसमैन 1911। इसको अमेरिकन कंपनी क्रॉसमैन बनाती है और आप ये देख सकते हैं कि ये अपनी सिल्वर कलर में आती है। ये भी फुल मेटल बिल्ट है और इसकी जो ग्रिप है वो है तो फाइबर ग्रिप, बट देखने में ऐसा लगता है कि वुडन ग्रिप है। इसमें भी दोस्तों सेफ्टी है, moving trigger, moving hammer and moving slide है। इसमें भी 12 ग्राम का CO2 का सिलेंडर डलता है एंड इसमें भी आप बीबी फायर कर सकते हैं, स्टील बीबीज 177 कैलिबर के। देखिए दोस्तों, इसकी लुक बिल्कुल रियल आती है। इन सारी गन्स में दोस्तों स्टील राइफल्ड बैरल्स हैं एंड अगर आप इसको कवर में डाल के रखते हैं या फिर डेकोरेशन के लिए यूज़ करते हैं तो बिल्कुल इसकी रियलिस्टिक लुक आती है दोस्तों। इसकी भी मैगजीन मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, इसकी मैगजीन में 12 ग्राम का CO2 का सिलेंडर लोड हो जाता है। और सबसे अच्छी बात दोस्तों, इसमें आप पैलेट भी फायर कर सकते हैं। तो ये पैलेट फायर करती है दोस्तों। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया, इसमें राइफल्ड बैरल था। पहली गन अपनी बीबी फायर करती थी, ये अपनी पैलेट फायर करती है और इसमें राइफल्ड बैरल था दोस्तों, स्टील राइफल्ड बैरल। तीसरी गन जिसको इंडिया में हर कोई जानता है क्योंकि अपनी आईओएफ की जो, आईओएफ की 32 बोर की गन आती है वो इसकी ही हूबहू कॉपी है दोस्तों। ये है वेबले मार्क 6। वही कंपनी वेबले जो असली गन बनाती है यूके में, वो इसका हूबहू CO2 कॉपी बनाती है। तो ये है वेबले मार्क 6। सेम कंपनी ने CO2 में हूबहू कॉपी बनाई है। इसके ऊपर फुल वीडियो मैं बना चुका अपने चैनल पे। किसी के पास आईओएफ की 32 बोर की रिवॉल्वर है तो बिल्कुल सेम लुक आती है उसके जैसी। इसमें दोस्तों 6 शेल डलते हैं और इससे आप बीबी एंड पैलेट फायर कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन एयर रिवॉल्वर है। अगर आप कोई ओल्ड स्कूल मूवी शूट कर रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, तो उसमें आप यूज़ कर सकते हैं। वैसे अगर आपने शौक के लिए खरीदनी है तो बेस्ट ऑप्शन है। प्लस इसमें जब आप इसके बैरल को खोलते हैं तो जैसे असली गन में शेल इजेक्ट होते हैं, इसके शेल भी इजेक्ट हो जाते हैं दोस्तों। एंड शेल आप जितनी मर्जी बार रीयूज़ करो कोई प्रॉब्लम नहीं। एक बार में इसमें आप 6 शॉट लोड करके रैपिड फायर कर सकते हैं दोस्तों। तो ये थी अपनी वेबले मार्क 6।
बहुत ही बेहतरीन अपनी एयर रिवॉल्वर है ये। इसके बाद आगे बढ़ते हैं दोस्तों अपनी बरेटा पी एक्स फोर की तरफ। तो दोस्तों बरेटा आपको पता है इटालियन कंपनी है, पी एक्स फोर इनकी एक असली गन आती है, उसकी हूबहू ये है सी ओ टू कॉपी। इसमें दोस्तों moving hammer, moving trigger, moving slide, जैसा कि आपको पता है, सेफ्टी इसकी इनबिल्ट है, प्लस इसमें दोस्तों बहुत ही अच्छे एम करने के लिए साइड्स दे रखी हैं। इसमें भी 12 ग्राम का सी ओ टू का सिलेंडर डलता है। इसकी मैगजीन मैं आपको खोल के दिखाऊंगा आगे। बहुत ही अच्छी फिट फिनिश एंड क्वालिटी है इसकी दोस्तों, आप देख सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, इंडिया में आप बाय कीजिए, कोई लाइसेंस की नीड नहीं है दोस्तों। आप इसको इंडिया में कहीं पे भी रख सकते हैं एंड नो लाइसेंस रिक्वायर्ड। ये देखिए दोस्तों, ये रही इसकी स्लाइड। स्लाइड भी इसकी लॉक बैक हो जाती है लास्ट राउंड पे एंड कुछ इस तरह अपलोड करके then it's ready to fire. इसकी भी मैगजीन मैं आपको खोल के दिखाऊंगा आगे, पर आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन इसकी फिट एंड फिनिश है दोस्तों। चलो दोस्तों अपनी अगली गन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है बरेटा 92 की हूबहू कॉपी, जिसका नाम भी है हेल रेजर पी नाइन्टी टू। तो ये देखिए दोस्तों, अगर आपने मूवीज़ देखी हैं तो ये गन तो आपने ज़रूर देखी होगी। बरेटा की बरेटा 92 दुनिया में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली कोई गन है, उसमें से एक गन मैं कह सकता हूँ बरेटा 92 भी है। हर मूवी में आपने इसको देखा होगा। तो ये उसकी हूबहू कॉपी है। इसमें भी moving trigger, moving hammer, moving slide आती है। इसमें भी 12 ग्राम का सी ओ टू का सिलेंडर डलता है और आप इसको देख सकते हैं। इसकी बहुत ही बेहतरीन ब्लैक कलर में इसकी लुक आती है। इसमें भी दोस्तों सेफ्टी, इनबिल्ट सेफ्टी है इसके अंदर। एंड हाथ में पकड़ के फुल साइज एयर गन है, फुल मेटल बिल्ट, वन के जी के आसपास इसका वेट है। और ये भी लास्ट राउंड पे इसका बोल्ट पीछे हो जाता है, अ, इसकी स्लाइड पीछे लॉक बैक हो जाती है जैसा असली गन में होती है। एंड फिर आप इसको फिर लोड करके फिर फायर कर सकते हैं। तो अगर आपने बिना लाइसेंस के चीप रेट में असली गन का मज़ा लेना है, जैसे ऐसी इंपोर्टेड गन का मज़ा लेना है जो इंडिया में बहुत मुश्किल से मिलती है, तो आप सी ओ टू गन के साथ अपना शौक तो पूरा कर ही सकते हैं दोस्तों। तो ये थी अपनी हेल रेजर 92। इसमें दोस्तों बीबी डलते हैं। इसकी जो मैगजीन है बिल्कुल असली बरेटा 92 की कॉपी है। एंड इसमें भी दोस्तों 12 ग्राम का C O two, C O two का सिलेंडर डलता है और इसमें स्टील 177 कैलिबर के बीबीज डलते हैं। चलो दोस्तों अपनी अगली गन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है क्रॉसमैन मैको। ये भी दोस्तों बरेटा 92 की कॉपी है हूबहू। जैसे कि मैंने आपको बताया 1911 और बरेटा 92 की बहुत कंपनीज कॉपीज बनाती हैं। तो ये देखिए दोस्तों, सबसे अच्छी बात है इसमें fibre optic front and rear sight है। जो इसका ऊपर स्लाइड है वो स्टेनलेस स्टील की, स्टेनलेस स्टील की स्लाइड है, क्रोमियम प्लेटेड। नीचे इसकी फाइबर बॉडी है और आप इसकी लुक देख सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन है। इसमें भी दोस्तों मूविंग स्लाइड आती है। इसकी फुल वीडियो मैंने अभी चैनल पे अपलोड किया है, आप देख सकते हैं। इसमें भी 12 ग्राम का सी ओ टू का सिलेंडर डलता है, सेफ्टी इसमें भी आती है। इसकी मैगजीन में भी दोस्तों आप बीबीज लोड कर सकते हैं एंड आप इसकी फिट एंड फिनिश देख सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन है। एंड ये देखिए दोस्तों।